प्रदेश के लोगप्रिया और ये शेश्वी मुखे मंत्री ठाकूर सुखविंदर सिंग सुखु जी के उपर टिका टिपनी करने से पहले आदरनिया विदायक शिरी बिकरम सिंग ठाकूर जी को अपने गरिबान में जहांकर देखना चाहिए मुखे मंत्री ठाकूर सुखविंदर सिंग सुखु जी का एक लंबा राजनेतिक सफर रहा है जिसमें वो कई साल हिमाचल प्रदेश N.S.U.I. के प्रदेश के अध्यक्ष रहे हैं युवा कॉंग्रेस के अध्यक्ष रहे हैं प्रदेश कॉंग्रेस कमिटी के 6 साल तक अध्य किया है आज उनको केंद्रे निर्तित्वन ने और विधायक दल ने अपना नेता चुना है इसलिए विकरम ठाकूर जी आपको कोई भी टिका टिपनी करने का उनके उपर जो है वो मॉरल रिस्पॉंसिबिलिटी नहीं है आप अपना कारेशायली देखिए जिस तरीके से अभद्र टिपनी करी है वो बहुत ही निंदनिया है और आने वाले समय में ठाकूर सुक्विंदर सिंग सुखु के निर्तित्व में हिमाचल प्रदेश में चौमो की विकास हिमाचल प्रदेश के हर कोने का होगा इसका हम आपको और आपके शेत्र के लोगों को पूरा करते रहें चैहिंद हिमाचल प्रदेश के लोग प्रिया और यह शेश्वी मुख्य मंत्री ठाकूर सुख्विंदर सिंग सुखु जी के ऊपर टिका टिपनी करने से पहले आधरनिया विदायक शिरी विक्रम सिंग ठाकूर जी को अपने गरिबान में जहांकर देखना चाह पर रहा है जिसमें वो कई साल हिमाचल प्रदेश NSUY के प्रदेश के अधियक्ष रहे हैं कंसल के पूलर के पज पर रहे हैं और साथ ही साथ चार बार विधानसबा में विधायक के रूप में उन्होंने अपनी भूमिका को अदा किया है आज उनको केंद्रे निर्टित्वन ने और विधायक दल ने अपना नेता चुना है इसलिए विकरम ठाकुर जी आपको कोई भी टिका टिपनी करने का उनके उपर जो है वो moral responsibility नहीं है आप अपना कारेशायली देखिए जिस तरीके से आपके कारेकरताओं ने मुखे मंत्री और उनके परिवार पर अभधर टिपनी करी है वो बहुत ही निंदर्णिया है और आने वाले समय में ठाकुर सुक्विंदर सिंग सुकु के निर्टित्व में हिमाचल प्रदेश में चौम्व की विकास हिमाचल प्रदेश के हर कोने का होगा इसका हम आपको और आपके शेत्र के लोगों को पूरा विश्वास दलाना चाहते हैं इसलिए मेरा आपसे निवेदन है कि इस तरीके की टिका टिपनी माननियम मुखे मंत्री महदे पे ना करें और हिमाचल प्रदेश के हितों को सकरात्मक रूप से उठाने का कार्यक करते रहें